Welcome back to my channel. हम वापस आ गए हैं एक और हिंदी कहानी लेकर। तो आइए जिंदगी के समाधान यानी जीवन के समाधान को ढूंढते हैं। हम सब बोलते हैं हमारी जिंदगी में बहुत प्रॉब्लम्स हैं। आइए उन प्रॉब्लम्स को कैसे दूर किया जाता है ये जानते हैं। Rajesh एक बहुत बड़े कॉर्पोरेट ऑफिस में काम करता है और अकेला रहता है, काफी पैसा कमाता है और मार्केट से एक पेट गोद लेने के लिए जाता है। पेट शॉप में पहुंचता है, वहां बहुत सारे पेट दिखाई देते हैं। तो वो अपना मन बनाता है कि मैं कौन सा पेट लूं। तो उसे अजगर पसंद आता है। तो छोटे अजगर के बच्चे को वो अपने साथ अपने घर ले आता है और उसके साथ रहना शुरू कर देता है। ये छोटा सा अजगर का बच्चा रोज Rajesh के साथ रहता है, खेलता है, खाता है और Rajesh बहुत ही खुश रहता है। धीरे धीरे वो बच्चा थोड़ा थोड़ा बड़ा होने लगता है। Rajesh के साथ ही उसके बिस्तर पर वो सोता है। Rajesh उसे बहुत प्यार करता है अपने बच्चे की तरह। एक साल बाद Rajesh को लगता है कि उसका जो बच्चा है वो कई दिनों से कुछ खा नहीं रहा, यानी कि वो अजगर का छोटा बच्चा आजकल कुछ खाता ही नहीं है, कुछ भी रखो वो मना कर देता है। रात को जब सोता है तो शरीर अकड़ा लेता है, पता नहीं इसे क्या दिक्कत हो गई है। उसे लगता है अब मुझे इसे वेट डॉक्टर यानी कि डॉक्टर के पास इसे ले जाना पड़ेगा। तो वो अजगर को लेकर डॉक्टर के पास पहुंच जाता है। डॉक्टर कहता है मैं इसे चेक कर लेता हूं, अगर कोई भी दिक्कत रहेगी तो मैं आपको बताता हूं, आप बाहर इंतजार करिए। बाहर Rajesh इंतजार करता है कि पता नहीं मेरे बेटे जैसे अजगर को क्या हो गया है, उसे ऐसा पहले नहीं हुआ था, ना जाने रात को खा नहीं रहा, शरीर अकड़ा लेता है। डॉक्टर उसका चेकअप करते हैं और डॉक्टर समझ जाते हैं कि उसकी असली परेशानी है क्या, और वो बताते हैं जाकर ये पूरी बात Rajesh को, आपके अजगर को कोई परेशानी नहीं है, आपका अजगर इतने दिनों से खाना इसलिए नहीं खा रहा है कि वो रात को आपके सिर का साइज लेता है ताकि आपको निगल सके। ये सुन के Rajesh के पैरों तले जमीन खिसक जाती है। उसे समझ ही नहीं आता कि ये क्या हो रहा है। डॉक्टर Rajesh को इसका सॉल्यूशन बताते हैं और Rajesh उस सॉल्यूशन पर मान जाता है। तो ये कहानी हमें क्या बताती है कि हमारी जिंदगी में ये जो अजगर है ये कौन सा अजगर है? ये अजगर है हमारा नेगेटिव थॉट, हमारी प्रॉब्लम, जिनको हम अपने साथ सुलाते हैं, खिलाते हैं और बड़ा कर देते हैं। लेकिन यही अजगर हमें निगल जाता है। तो आपकी नेगेटिव थॉट्स, आपका स्ट्रेस आपकी प्रॉब्लम्स एक अजगर हैं, मत पालिए इन्हें, इनकी जगह नहीं है आपकी जिंदगी में। पॉजिटिव रहिए, सॉल्यूशन पे काम करिए। बहुत सिंपल सा सवाल आपसे, अगर आप क्वेश्चन पेपर में कोई क्वेश्चन नहीं जानते थे तो क्या करते थे? छोड़ देते थे। और अगर आपके पास किसी भी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन है तो आप सॉल्यूशन जानते हैं, तो काम कीजिए सॉल्यूशन पे। इस अजगर को घर मत लाइए, ये आपको एक दिन निगल जाएगा। और डॉक्टर ने कहा था Rajesh को कि जाकर इसे जंगल में छोड़ाइए, और Rajesh ने उसे जंगल में छोड़ दिया है। So don't forget to like, comment and subscribe our channel. Thank you very much.